ताप अचीवर मिस्टर महिपाल जी, रॉइल डाइमन्ड कुनाल जादव जी, मैडम नर्टा जादव जी, बल्यो डाइमन्ड पुल्गी मुदिकिल जी, बल्यो डाइमन्ड विकास भूरा जी, इस हाल के अंदर बैठे हुए, सब मेरे घड़े, चोटे, साथी, और मेरी बहुत ही प्यारे हालना टीम को इस स्टेश के माधियम से मैं परणाम करती हूँ, मेरी जूए, बच्चे उड़े, लोगों ने बहुता स्राथ किया, बच्चों वाली है, मैं घर चिलाने के लिए एक शोटी सी शोप चिला रही थी तो लोग बोलते थे दुकान वाली है एक देन अश्लिपियर स्को लेकने का मौशा मिरा तूँख मैने अश्लिपियर स्को जोईन करा और लोगों में वोगा स्कुर किया हिमपत वही है स्ट्रीपियाद के अंदर काम करना स्टाइप किया 55 दिन के अंदर कुपाँज रेंग को हासल किया चेक आया 2,10,000 का लोगों के बोला किसमत वाली है चाप भी हिंदे के अंदर कामी चीज़ करी गाड़ी लेकि आई 10 लाग की लोगों के बोला काड़ी वाली है रूपीस कार को हाफिल किया चेक आया मेरा 4,70,000 का लोगोंने बोता 4,00,000 वाली है लेक्स चेक आया 8,70,000 का लोगोंने बोता 8,00,000 वाली है जो दो कहते हैं नेटवर्किंग मार्केडिंग के अंदर लोग काम जाग नहीं होते जहां पर सप्ड़े फुड़े नहीं होते यही राजविंद और 9 नमबर को एक लग्सरी गाड़ी लेके आएगी वोटी लोग बोलेगे वाउ लग्सरी कारवारी है दोस्तों जे नाम जेसन मान बहुत अच्छा लगता है हर परसन चाहता है बड़ मैंने स्टार्टी कैसे करी मैं अपरी फैमिली के बारे में थोड़ा सा आप लोगों को बताना चाहूंगी मैं भी एक नॉर्मार फैमिली से बलॉग करती हूँ ग्योर की हाथ की बात करूं आप से जिस परसन की हम लोगों को जिन्दगी की अंदर सबसे जादा जुरूलिक होती है जो हमारा सब कुशो होता है साथे पांथ साल की धी मैं जब बच्चा बत्पं के अंदर होता है ना बच्चा छोड़ता होता है तो उसको एक खलोना समझके उसके साथ खेळता है एक लड़की जवजवानी के अंदराती है सबसे प्यार असका दोस्त होता है और लड़की जब इक शादी के गाल kay जाती है ना, और बाप बनके उसका साथ खड़ा होता है, बाप का रस्तन माता है वो. साध्य पांच साल की थी मैं, मेरी माँ ने हर गहना हर ऐसा बेच कर, मेरे बाप को पमाई करने के लिए डुबई के यह बेजा था. आज मेरे बत्ये खुद सोना सोना साल के हो चुके हैं मैंने अपने बाप का मुझ तक नहीं देखा अज तक मैंने अपनी मां को हमेशा जिन्द करते लड़ती हुए देखा था जिन्दकी के साथ वो किसमत के साथ लड़ रही थी क्योंकि मेरी किसमत ते तो मेरा बच्पट से ही साथ चोड़ दिया था हर ताइम हर कदम के किसमत ने मुझे मार मारी थी बच्पट की उफ़ बात मिरे पास नहीं था میں बड़ी अन्य स्टपर हुईि तो मेरी मां के ऐसा उपोई भी काम नहीं था कि वो मुझे पढ़ा सकती के पैसे बचाने के लिए उस दहां पर जो मजदूर काम करते थे उनका खाना बनाती थी मैंने अपने आख्रों से ये सब कुछ देखा था हमेशा मैं तर्फती थी मैं चालती थी आपकी अपनी मां की मदद करना मैं खुद स्टडी करी थी हमारे गड़ के अंडरी बेटिया है जो शेवी सापनी क्लास के अंदर पढ़ती होंगी शाहिद उनको ये भी पता होता कि हमारे गड़ का खर्चा क्या है हमने कैसे चला रहा है रहा हैं सिस्स्त क्लास के अंदर मैं फुद पढ़ती थी और स्टी क्लास के बच्चों के बच्चों को प्विश्चर पढ़ा के ने अपने भाई बैन की फी स्वीश्प्य कर्ती थी कोगी मुझे बला था मैं आगका लोना क्या जिद्की के साथ लड़ रही थी हर कदम मैंने जिनकी इसके साथ लड़ा जिसकी मुझे जीतने नहीं दे रही थी और मैं हार नहीं मान रही थी मैंने भी एक तर्षेटों की पिस्मत का बहुत दिया था कि एक देर मैं तुन्हें इतना मजबूर कर दूगी कि तुझे बदलना ही पड़ेगा मैं करती गई करती गई करती गई जुन लड़ते लड़ते थैंथ के अंदर चलिगे थी प्लस वend के मैंने पेपर दिए गड़ के हाल थाथी जी कि रिस्तेदरों ने प्रेशन ठाया ममा के ओपर उपर रकेली है इसकी शादी कैसे करेगी, इसकी शादी कर दे, तैंथ पास हूँ मैं, घरवारों मेरी शादी कर दी, बड़ किसमत ने वहां ही मेरा साथ नहीं शोड़ा, जिसके साथ मेरी शादी हुई, वो एक शोटी सी शॉप रंग कर रहा था, एक दुकान चिला रहा था अपने ही महले के अंदर, एक दुकान से कैसी जिन्दकी कुछ आर सकते हैं, यह आप लोग सब सोचते होगे, पता होगा आप लोगों को, कुछ रहा निकला मेरी प्लेटी हुई, बड़ मैं उस जिन्दकी से अक चुकी थी, ठक चुकी थी, क्योंकि बच्पत से हमेशा मैं गिनिपी के अंद प्लेटी थी, वहाँ बैठी बैठी सारा दिल मैं एक ही चीद सोचती थी, राजमिंदर तु इस अदिकान के लिए पैदा नहीं हुई है, जिस बच्पत में तो जीजए उसी बच्पत, उसी जिन्दकी में तो मर जाएगी, जिस जिन्दिकी को तेरे बच्चे जिएंगे, तु ऐसा नहीं होने दे सकती, क्योंकि मैं एक चीद पई थी, कि गरीब पैदा होना, आपका अपसूर नहीं है, जिए आप गरीब बच्पति हो, तो सबसे बड़ा आपकी जिए गर्टी है, मैं शौक में बैठी थी, शौक में मैं कुछ ना कुछ पेस्बुक पे सर्च का जिए थी, मेरे सामने कुछ कंपडी के पुड़ेक्स आए, उसके ओपर कुछ पोस्ट थी, जिसके ओपर लिखा हुआ था, इस बुमारी के अंदर जट मिला, इस बुमारी के अंदर जट किया, उसके अंदर नंपर था मेरे गुरू जी को शौक पातिया जी का, मैंने सबसे बड़ी जो मेरी जिन्दगी की कमचोरी ती यह थी कि मैं इतनी बड़ी भुमारी से लाचार थी जिसके अंदर बड़े-बड़े डॉक्ट्रों ने होस्पिटलों ने हाथ कड़े कर दिये थे कि इसके उपर डोज है वो है नहीं कर दिया है पर मैं जिन्दगी को जीना चाहती थी क्योंकि मैं जब रात को मुझे प्रॉब्लम होती थी सांस की मैं सारा सारा दिन रोती थी सारी साली नात मैं बैठके काईटी थी मेरे बच्चे भी पास पे बैठते थे मैं तु परमात्मा को यहां तक हुआ दे थी कि इससे अच्छा तो तू मुझे उठा ले उचुए जिन्दगी नहीं चाहिए क्योंकि मैं जी नहीं पा रही थी, ना मैं कुछ खा रही थी, ना मैं कुछ कर सकती, ना मैं सो सकती, ना मैं बैठ सकती, मेरी बुरी हाद थी, लोक्ता बहुता है कर्मी के सीजन के अंदर तो हील स्टेशन के उपर चले जा, मुझे पता था मेरे करके लंदर तो चाहे बनाने क तो मैं हिल स्टेशन के ओपर कैसे चली जो मैंने इंटको भोला मैं गुरुजी मुझे पड़ेक्ट चाहिए और ये नेट्वर्किंग मार्केटिंग अंदर थे इन्होंने बोला मेडम क्या करते हो मैं मैं दिकान चलाती हूं क्याते हैं अब दिकान के साथ काम करके अच्छा पैसा कमा सकते हो मैं पैसा गुसा तो बाद में देखेंगे पहले दो मुझे पड़ेक्ट चाहिए मैं जाएट लेना चाती हूं मैं ठीप होना चाती हूं क्योंकि मैं अपर जिंदिकी ते ठक चुपी थी यह मेरे पास आएटों ने मुझे कमिंगो डॉग है क्लोरो डॉग दिया मैंने यूज करना स्टार्ट किया और पहले फंदरा दिन के अंदर जिस मैडी संड को मैं पिछले अठाई सार से खा ली थी पहले फंदरा दिन के अंदर करना दिन के अंदर उस पंद को मैं यूज करना बंद कर चुपी थी एक्षी सोची मैंने चोवी मैं ठीक हो सकती है। तो बहुत भाटर किक हो traffic हो सकती है। मैंने इससे दुबारा contact कि या यह कहते है परड़ेक्ट कoffering मैं परड़ेक्ट काम करना चाते हूं कहते हैं आप नहीं कर सकते हुई मैं क्यों नहीं कर सकती, कहते हैं इसके अंदर काम करने के लिए अपना दमाग यूज़ करना बंद करना पड़ता है, जैसे सिनियर कहते हैं वैसा करना पड़ता है, यहां पर लोग काम जबरी होते हैं, लोग दोश कंपणियों को देते हैं, मैं जैसा आप बोलोगे मैं वैसा करोगी क्योंकि मुझे पता था रटी की कीमत मुझे पता था पैसे की कीमत क्योंकि मैं गृपी के अंदर जी थी मैं जैसा बोलोगे मैं वैसा बद करोगी बट मुझे पैसा चाहिए दोस्तों जैसा इनोंने बोला वैसा वैसा मैंने काम करना स्टार्ट किया मुझे नहीं पता मुझे तर दिर के अंदर कैसे तपाज हो गया, कैसे 4 लाग है, कैसे 8 लाग है, कैसे मेरे पास गाड़ी है, तेरा महीने के अंदर 40 लाग से ज़्यादा की इंकम, मुझे नहीं पता मेरे पास कैसे आए, यह दो कि अगर मुझे भी लगा फासला थे, तर मुझे भी लगा फासला थे, कर मैं मभ बढ़ती काई रास्ता थे, कर मन चल खुद खुद मेरे पास आई, मेरा हासला थे, कर तर मैंने आपको प्यों रोका है, उसकी वज़ादर मैंने आपको बताई तो आप खुशी होंगे, ठीक है, so ladies and gentlemen एक बार माम के लिए जूर